अस्सलामुअलैकुम welcome back to my YouTube channel. हमारा आज का टॉपिक है नेस्टिंग इन बर्ड्स, यानी कि बर्ड्स जो हैं वो नेस्ट कैसे बनाते हैं, ठीक है, कितनी टाइप्स के जो कह लें बर्ड्स में जो यंग वंस होते हैं उनकी टाइप्स कितनी है, ये सारा हम आज की वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले नेस्टिंग जो होती है ना बर्ड्स में वो स्पीशीज़ स्पेसिफिक होती है, यानी ये डिपेंड करता है स्पीशीज़ पे। कुछ ऐसी स्पीशीज़ होती हैं जो अपने नेस्ट बनाती हैं दूसरी, दूसरे मेंबर्स जो होते हैं ना उसी स्पीशी के, उनसे अलग, यानी सारे मेंबर्स एक जगह पे नेस्ट नहीं बनाते। लेकिन कुछ ऐसी स्पीशीज़ होती हैं जो कि नेस्ट बनाती हैं एक ही जगह पे, एक स्पीशी के सारे मेंबर्स एक जगह पे नेस्ट बनाते हैं। सो नेस्ट मेकिंग दो तरह की हो सकती है, एक away from the members of their species और एक together with the species in the form of flocks. अब हमें पता है कि कौन से बर्ड ने इसमें से कौन सी टाइप चूज़ करनी है, और ये जो प्रेडिक्टेबल नेस्टिंग बिहेवियर है ना, इसकी वजह से जो बहुत सी बर्ड स्पीशीज़ हैं उनकी एक्सटिंक्शन हो गई है, क्योंकि हमें पता होता है इस स्पीशीज़ ने यहाँ पे नेस्ट बनाना है तो उस पर प्रेडेटर का अटैक आसानी से हो जाता है। अच्छा, अब फीमेल जो एग ले करती हैं, ठीक है, और उनसे जो चिक्स प्रोड्यूस होते हैं उसको हम कहते हैं क्लच। क्लच का जो साइज़ होता है वो डिफरेंट हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। अब बहुत सारे बर्ड्स ऐसे हैं जो अपने एग्स को इंक्यूबेट करते हैं, यानी उनको हीट प्रोवाइड करते हैं, जैसे हैन का आपको पता है। और कुछ ऐसे बर्ड्स होते हैं जो ब्रूड पैच बनाते हैं, ठीक है। वो ब्रूड पैच, उसका काम क्या होता है कि वो एग का टेम्परेचर रखती है between thirty three to thirty seven degree centigrade. इसके अलावा बर्ड्स क्या करते हैं कि अपने एग्स को ना टर्न करते रहते हैं, ऊपर नीचे करते रहते हैं, यानी उनकी साइड चेंज करते हैं। साइड क्यों चेंज करते हैं? साइड इसलिए चेंज की जाती है कि जो एग मेम्ब्रेन्स है ना वो एग के साथ अटैच ना हो जाए, ठीक है, और एम्ब्रियो को डिफॉर्म ना कर दें। कुछ अडल्ट्स जो है ना वो क्या करते हैं, वो एग्स के ऊपर पानी ला ला के फेंकते हैं ताकि उनको ह्यूमिड रखा जा सके, नमी वाला, नमी वाला रखा जा सके उनको। इसमें एक, एक एग्जांपल है हमारे पास इजिप्टियन प्लोवर की, वो वाटर लेके आता है डिस्टेंट साइड से, और कहाँ पे वो वाटर रखता है, ब्रेस्ट फीडर्स में। अच्छा, इंक्यूबेशन पीरियड जो है ना बर्ड्स का वो टेन टू एटी डेज़ के दरमियान में हो सकता है, और ये किस पे डिपेंड करेगा कि इंक्यूबेशन पीरियड कितना होना है, ये डिपेंड करेगा एग साइज़ पे और डिग्री ऑफ डेवलपमेंट पे एट हैचिंग, यानी at the time of hatching जो है वो डिपेंडेंट हैं यंग वंस या इंडिपेंडेंट हैं, उसके उस पर भी डिपेंड करेगा इंक्यूबेशन पीरियड।
हैचिंग से दो दिन पहले जो यंग बर्ड्स होते हैं ना, वो पेनिट्रेट कर जाते हैं एयर सैक में। एयर सैक उस साइड पे ना, ठीक है, पेनिट्रेट करते हैं। जैसे आप जो हैन का एग है उसको माइंड में रखें, ब्लंट एंड होता है एक, ठीक है, जो उसके बाद क्या करता है कि ब्लंट एंड की तरफ चल जाते हैं, इन्फ्लेट कर देते हैं लंग्स को और ब्रीथ करना शुरू कर देते हैं। हैचिंग जो है वो तब होती है जब ब्लंट एंड वाली साइड पे ना अपर जाके जो टिप होती है वो मारते हैं, ठीक है, जो चिक्स हैं, और स्ट्रगल करते हैं खुद को आज़ाद कराने की। यहाँ पे ना एक क्वेश्चन है ब्लंट एंड। अब आप चिक के एग को ना माइंड में रखें, ठीक है, ऐसा एग होता है, यहाँ पे ना इतनी सी एक साइड पे आपको स्पेस नज़र आती है, वो स्पेस वाला जो एरिया होता है ना वो बेसिकली ब्लंट एंड होता है। अच्छा, अब ना जो यंग वंस होते हैं ना वो दो तरह के हो सकते हैं, एक तो हेल्पलेस होते हैं हैचिंग पे, और एक जो होते हैं वो हेल्पलेस नहीं होते बल्कि वो इंडिपेंडेंट होते हैं। पहले हम बात करेंगे जो हेल्पलेस होते हैं, उनको हम कहते हैं एल्ट्रिशियल, एल्ट्रिशियल बर्ड्स, ठीक है, और वो नेकेड होते हैं हैचिंग पे, यानी उनके उनके कोई फीदर्स वगैरह डेवलप नहीं हुए होते और वो टोटली डिपेंडेंट होते हैं अपने पेरेंट्स पे। इनको पेरेंट्स को ना इनको मुसलसल खाना देना पड़ता है, ठीक है, और उनको ब्रूडिंग भी करानी पड़ती, ब्रूड करना पड़ता है, यानी उनको कह लें कि टेम्परेचर उनका मेंटेन पेरेंट्स रखते हैं, क्योंकि उनमें एंडोथर्मी डेवलप नहीं होती, यानी वो अपना बॉडी टेम्परेचर खुद मेंटेन नहीं कर सकते, ना ही बॉडी हीट जनरेट कर सकते हैं। ये रैपिडली ग्रो करते हैं और जब ये नेस्ट को छोड़ते हैं तो इनका साइज़ इतना ही होता है जितना इनके पेरेंट्स का। इसमें हमारे पास एग्जाम्पल है अमेरिकन रोबन्स की, जिनका वेट हैचिंग पे होता है फोर टू सिक्स ग्राम, लेकिन तेरह दिनों बाद फिफ्टी सेवन ग्राम इनका वेट हो जाता है क्योंकि ये रैपिडली ग्रो करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रीकॉशियल बर्ड्स की। प्रीकॉशियल यंग वंस कौन से होते हैं? आपने कभी चूज़े देखे हैं मुर्गी के? जैसे ही वो पैदा होते हैं ना वो एक्टिव होते हैं और उनकी बॉडी कवर होती है फीदर्स से। वो कौन से फीदर्स होते हैं? डॉन फीदर्स। ये वॉक कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, स्विम कर सकते हैं और ख़ुद खाना खा सकते हैं, लेकिन फिर भी पेरेंट्स इनकी केयर करते हैं। यंग एल्ट्रिशियल बर्ड्स जो है ना, अब हम दोबारा एल्ट्रिशियल की बात कर रहे हैं, उनकी एपिटाइट बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, और पेरेंट्स उनके लिए खाना ढूंढते रहते हैं और वो बेसिकली इतना खाना खाते हैं, मतलब आप कह लें कि जितना उनका वेट है ना उतना वो खाना एक दिन में खा लेते हैं।
और अडल्ट्स जो हैं वो फूड लेके आते हैं नेस्ट की तरफ या फिर अपनी क्रॉप में स्टोर कर लेते हैं उनके लिए फूड। अच्छा, अब फीडिंग रिस्पॉन्स कैसे इनिशिएट होता है यंग वंस में? वोकल सिग्नल्स हो सकते हैं, यानी कुछ किसी किस्म की आवाज़ें निकालते हैं, या फिर कलर पैटर्न्स हो सकते हैं। अब ये देखें, फर्स्ट वन हमारे पास ना अल्ट्रिशियल चिक्स की एग्जाम्पल है, जो कि इंडिपेंडेंट नहीं है, अपने पेरेंट्स पे डिपेंडेंट हैं सब सारे कामों के लिए। जबकि सेकंड वन हमारे पास चिक्स की एग्जाम्पल है जो कि पेरिकॉशियल है, यानी वो प्रीकॉशियल सॉरी, यानी वो अपने ना पेरेंट्स पे डिपेंडेंट नहीं है। अच्छा, अब कुछ जो यंग वंस होते हैं ना वो बड़े प्यारे होते हैं, उनके कलर पैटर्न्स बड़े प्यारे होते हैं, जिसकी वजह से पेरेंट की अटेंशन उनकी तरफ जाती है और वो उनको खाना खिलाते हैं। और जो सबसे पहले हैच होता है ना यंग वन, उसको सबसे ज़्यादा खाना मिलता है और सबसे पहले मिलता है, ठीक है। और उसकी नेक जो होती है ना उसको वो ज़्यादा स्ट्रेच कर सकता है as compare to other ones जो उसके बाद में पैदा होते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे लाइफ स्पैन की। बर्ड्स का लाइफ स्पैन बहुत शॉर्ट होता है। अगर पचास एग्स हैं ना तो उनमें से नेचर में ट्वेंटी फाइव पर जो है वो सर्वाइव करेंगे। ऑल्दो के जो लेबॉर्ट्री है उसमें सर्वाइवल रेट इंक्रीज़ हो जाता है, लेकिन नेचुरली बहुत कम है। क्यों? क्योंकि प्रेडेटर्स वगैरह का अटैक हो जाता है, और या फिर ना जो कह लें कि जो वेदर एक्सट्रीम्स हैं ना, वेदर एक्सट्रीम्स, वो भी इस पर इफ़ेक्ट कर सकती हैं।